मत्ती उसका पंद्रहवा अध्याय और उसकी ट्वेंटी फर्स्ट आयत, इक्कीस आयत से हम कुछ बातों को आज हम देखेंगे। यहाँ एक कनानी जाति की स्त्री के विषय में लिखा है और वो प्रभु यीशु के पास आई और जो पूरी घटना घटी वो सत्य घटना यहाँ पर लिखी गई है। आइए हम पढ़े इक्कीसवीं आयत, मत्ती पंद्रहवा अध्याय और इक्कीस आयत। यीशु वहाँ से निकलकर सूर और सैदा के प्रदेश की ओर चला गया। उस प्रदेश से एक कनानी स्त्री निकली और चिल्लाकर कहने लगी, हे प्रभु दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रहा है। यहाँ एक स्त्री आती है, थोड़ी थोड़ी करके हम आयत पढ़ेंगे और सीखने का प्रयत्न करेंगे कि प्रभु का वचन क्या हमें बताता है। और ये जो स्त्री है प्यारो, उसकी परेशानी लेकर वो यीशु के पास आई है। ये स्त्री के विषय में यहाँ पर लिखा गया है, कौन सी जगह थी? सूर और सैदा करके एक प्रदेश था, वहाँ की ये स्त्री थी और उसके विषय में लिखा है वो कनानी स्त्री थी। बोले कनानी। और अगर आप बाइबल पढ़ते हो तो आपको पता होगा कनानी लोग वो यहूदियों के जिस कुल से प्रभु यीशु आते थे, ज्यूइश थे, वो यहूदी थे, और यहूदियों से कनानी नफरत करते थे और यहूदी कनानियों को नफरत करते थे। दोनों पक्के दुश्मन थे। जो ये स्त्री थी उनके पूर्वज कनानी थे और ये कनानी यहूदियों के नंबर वन दुश्मन थे, शत्रु थे। और प्रभु यीशु भी ज्यूइश थे, यहूदी थे, है ना। ये यहूदी, सॉरी, ये कनानी स्त्री जिनके पूर्वज यहूदियों के दुश्मन थे, शत्रु थे, वो यीशु के पास आती है। ये सेम घटना मरकुस में भी लिखी है, मरकुस सातवां अध्याय। हम वहां सब आयत नहीं पढ़ेंगे, वहां थोड़ा और इस स्त्री के विषय में वर्णन किया गया है। और वहां लिखा है ये स्त्री यूनानी थी, यूनानी थी मतलब ग्रीक थी। पहली चीज कनानी, उनके पूर्वज कौन थे? बोले कनानी। ये सब हम सीखने वाले, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। ये स्त्री के पूर्वज कनानी थे जो यहूदियों के नंबर वन दुश्मन थे, और प्रभु यीशु भी कौन थे? यहूदी। तो ये स्त्री जो यीशु के पास आई है, अगर यहूदियों की दृष्टि से देखे तो वो और उनके पूर्वज नंबर वन शत्रु थे। दूसरी चीज, ये स्त्री जो यूनानी थी, ग्रीक थी।
अगर आप यहूदी लोगों के विषय में जानते हो तो यहूदी लोग जो बिन यहूदी है उनको मनुष्य ही नहीं गिनते थे। अगर आप आइए हम निकाले यूहन्ना उसका चौथा अध्याय और नौवीं आयत, ताकि हमें पता चले कि यहूदियों के साथ क्या रिश्ता रहता था दूसरी जाति के लोगों का। यूहन्ना उसका चौथा अध्याय, जब सामरून स्त्री यीशु के पास मिलती है यीशु को, तब वो क्या कहती है? यूहन्ना चौथा अध्याय और नौवीं आयत, उस सामरी स्त्री ने उससे कहा, तू यहूदी होकर मुझ सामरी स्त्री से पानी क्यों मांगता है? सामरी मतलब बिन यहूदी। वो स्त्री के पास जब प्रभु यीशु पानी मांगते थे, पानी मांगा, तब वो आश्चर्यचकित हो गए। क्यों? आगे लिखा है, क्योंकि यहूदी सामरियों के साथ किसी प्रकार का व्यवहार नहीं रखते थे। यहूदी लोग वो बिन यहूदियों के साथ किसी प्रकार का व्यवहार नहीं रखते थे। वो बहुत ही उनको निम्न कक्षा का मानते थे, जैसे वे मनुष्य ही है नहीं, कोई रिश्ता नाता नहीं, कोई सम्मान नहीं उन लोगों के लिए। और ऐसी ही स्त्री जो बिन यहूदी थी, जो कनानी थी, मतलब यहूदियों के नंबर वन शत्रु, वो यीशु के पास आती है। आइए हम आगे पढ़े, आगे क्या होता है। फिर से मत्ती उसका पंद्रहवें अध्याय में आ जाए। मत्ती पंद्रह और बाईस में फिर से पढ़ता हूं। उस प्रदेश में कनानी स्त्री निकली जो चिल्लाकर कहने लगी, हे प्रभु दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रहा है। एक ऐसी स्त्री जिनके पूर्वज यहूदियों के शत्रु थे, वो आज ज्यूइश यीशु मसीह के पास आकर चिल्लाने लगती है, पुकारती है और कहती है, प्रभु मुझ पर दया कर। जरूरत के समय दो शत्रु आमने सामने आ गए। ये स्त्री प्यारो सब कुछ छोड़ छाड़ के पूर्वजों से चलता जो आया था वो बाजू पर रखकर यीशु मसीह के पास आई, क्योंकि उसकी वो जरूरत थी। उसकी बेटी दुष्ट आत्मा से पीड़ित थी। हालेलुया। प्यारो, कई बार हमें काफी चीजों को छोड़ना पड़ता है, त्यागना पड़ता है, जो हमारे लिए फायदेमंद नहीं होती, जो बाप दादाओं ने हमारे हाथ में थमा दी है, पूर्वजों से चली आती कोई मान्यता, बातें, ऐसी काफी चीजें होती है प्यारो जो कई बार हमारे ही लिए नुकसान करता होती है, हमारी ही आशीषों को रोकती है। कई बार क-, कुछ लोग आकर पूछते हैं तो क्या मैं ये बंद कर दूं? हम बोलते हैं आप जानो, आपकी भलाई आपके हाथों में, आपको करना नहीं करना। बोलते फिर समाज क्या कहेगा? कुछ लोग कहते हैं हम तो सा-, पीढ़ियों से ये करते आ रहे हैं। हम न, हम बोलते तो फिर वो ही आपके पास रखो। अगर आपको बाहर आना है आपकी समस्या से, तकलीफ से, तो आपको प्यारो जो आपकी आशीषों को रोकता है उसको बाजू पर रखना पड़ेगा। ये स्त्री ने पीढ़ियों से चले आते बैर को बाजू पर रख दिया। इस स्त्री ने ये नहीं सोचा मैं यहूदी यीशु मसीह के पास जा रही हूं, वो क्या करे कहेंगे। हाँ मैंने सुना है वो लोगों को चंगा करते छुड़ाते हैं, लेकिन मैं तो बिन यहूदी हूं, पता नहीं क्या होगा। उसने लोगों की कही हुई बातों को भी नहीं सुना होगा। यहूदी के पास जाती है वो तो हमारे नंबर वन शत्रु है, तू कनानी होकर उनके साथ पास जाती है, सालों से वो तो हमसे लड़ते आए हैं। उसने लोगों की भी नहीं सुनी, ना ही पीढ़ियों से जो चला आता था वो उसने पकड़ कर रखा, क्योंकि उसको उसकी आशीष को पाना था और उसकी बेटी को छुटकारा पाते हुए देखना था। आमीन। प्यारो, कई ऐसी बातें जो हमारे लिए हमारी आशीषों को रोकने वाली है, रोकने वाली होती है, वो हमें बाजू पर रखना है। सब कुछ हम साथ लेकर नहीं चल सकते। ये स्त्री ने पीढ़ियों से चलाता बैर बाजू पर रख दिया, यहूदी बिन यहूदी का जो झगड़ा था वो बाजू पर रख दिया। लोगों ने भी कहा होगा, लोगों की नहीं सुनी, समाज क्या कहेगा वो नहीं सुनी। उसको तो एक ही बात दिख रही थी, मुझे किसी भी कीमत पर मेरी बेटी को छुटकारा पाते हुए देखना। और ऐसे लोग ही आशीषित होते हैं, ऐसे लोग ही आशीषित होते हैं, बाकी के वहीं के वहीं रह जाते हैं। प्यारो, हमारे जीवन में क्या ऐसी कोई बात है जो पीढ़ियों से चली आती है, हमने अभी भी पकड़ कर रखा है? भले वो हमारा फायदा ना करे, उल्टा भले नुकसान करे, लेकिन क्योंकि हमारे बाप दादा करते थे। प्यारो, आपके हाथ में आपका फायदा करवाना या तो नहीं करवाना। ये स्त्री ने ऐसी जो बातें थी जो उसकी आशीष को, आशीषों को रोक सकती थी, वो बाउंड्री को क्रॉस कर दिया, वो बातों को बाजू पर रख दी। हालेलुया, हालेलुया। और उसने क्या कहा? हे प्रभु दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर। ये स्त्री दया की याचना करती है।
विनम्रता के साथ मांगती है, प्रभु यीशु मुझ पर दया कर। अगर आप मरकुस में पढ़े, मरकुस सात और पच्चीस में, कोई पढ़िएगा आप में से ऊंची आवाज में, मरकुस सात और पच्चीस, अगर यहाँ हम दिखा सकते हो तो यहाँ पर हम दिखाएंगे। मरकुस सात और पच्चीस में ये स्त्री क्या करती है यीशु के पास जाकर, वो लिखा गया है। या आइए यहां से पढ़े। और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी, उसकी चर्चा सुनकर आई और उसके और उसके पांव पर गिरी। हालेलुया। ये स्त्री जिसके बाप दादा इस यहूदी कौम से दुश्मनी रखते थे, वही जूइस यीशु मसीह के सामने ये स्त्री घुटनों पर आ जाती है और कहती है, यीशु मसीह दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर। अपना घमंड नहीं पकड़ कर रखा, पीढ़ियों से चला आता बैर, हम क्यों झुके उनके आगे, हम तो कनानी, हम तो यहूदी, वो सब बाजू पर रखा प्यारो। और इसका अप्रोच देखिए प्यारो, कैसे यीशु के पास जाती है। यीशु के पास जाने का तरीका, बोलिए तरीका, दुआ करने का तरीका देखिए। घुटनों पर गिरती है, कहती है, और उसके, कहता है वचन, और उसके पांवों पर गिरी और कहा यीशु मसीह मुझ पर दया कर। प्यारो, हमारा अप्रोच, हमारा तरीका क्या होता है जब हम यीशु मसीह के चरणों में जाते हैं? यह ऐसी कोई विनम्रता दी, देखिए आशीष पाने की ये छोटी छोटे पॉइंट्स है जो हमें ध्यान रखने हैं। आप देखोगे अभी ये स्त्री के जीवन में जो आशीष के लिए वो आई थी वो उससे मिली, वो खाली हाथ नहीं गई। अगर आपके जीवन में आपको आशीषित होना है, ये छोटी छोटी बातें आपको मदद करेगी प्यारों। ये छोटी छोटी बातें आपके काम में आए। तरीका देखिए, पांवों में गिर पड़ी, कहती है दया कर यीशु मसीह। हमारा तरीका यीशु के पास जाने का, दुआ करने का कैसा होता है प्यारों? कई हम में से है जो बिना आशीष के ही रह जाते हैं, क्योंकि हम जब जाते हैं यीशु मसीह के पास हमारी गर्दन अकड़ होती है। हमारा अप्रोच, हमारा तरीका यीशु के पास जाने का, बैठने का, दुआ करने का, वो उसमें नम्रता कहीं पर नहीं होती। हम, हम प्यारो वो लोग हैं जो जैसे प्रभु यीशु के, प्रभु यीशु तो हमारे बाजू में ही रहते हो, पड़ोसी हो, वो भूल जाते हो राजाओं का राजा है, वो प्रभुओं का प्रभु है। ये स्त्री बोलती है प्रभु यीशु मुझ पर दया कर। कैसे? सोफे में पा-, पैर पर पैर चढ़ाकर आधा सोते सोते नहीं प्यारो, यीशु के चरणों में झुक कर। अभी ऑनलाइन भी कई लोग बैठे होंगे सोफे में पैर पर पैर चढ़ाकर, टेबल पर पैर रखकर, आधे सोते सोते संतोष मानेंगे, ओ मैंने चर्च, चर्च सर्विस में भाग ले लिया। हमारा अप्रोच क्या होता है यीशु के पास जाने का, यीशु के चरणों में बैठने का हमारा तरीका कैसा है, वो मायने रखता है प्यारो। प्रभु हर एक बात को देखता है। यूँ ही आशीषों की वर्षा नहीं हो जाएगी। ये छोटी छोटी बातें एक एक स्टेप है जो आपको आपकी आशीषों के करीब ले जाएँगे प्यारो। आप कैसे यीशु के पास जाते हो? आप जब प्रभु के दास के पास आते हो, आपका, आपका अप्रोच कैसा होता है? कोई लोग, कई लोग तो हमने देखा है आते ही बरस पड़ते हैं, जवा दो ना तुम्हारे कभी फोन नहीं उठाता, चलो प्रार्थना करो। अरे क्या है ये? ये आपका अप्रोच है, ये आपका तरीका है। यीशु देखता है प्यारो, आप कैसे उसके चरणों में आते हो, कैसे दुआ में बैठते हो, कैसे चर्च में आते हो, सब कुछ देखा जा रहा है प्यारो। आपका अप्रोच, आपका तरीका मायने रखता है। ये स्त्री ने, ये तो बैरी थे उनके, लेकिन फिर भी सब कुछ बाजू पर रख दिया, उनके चरणों में गिर गई और दया की याचना करने लगी। यीशु का, यीशु के पास जाए, प्रभु का वचन कहता है तेरे पैर को तू संभाल। कैसे जाते आप यीशु के पास? उसके कदमों में, उसके चरणों में, चर्च में हो, घर में हो, आपका तरीका, आपका अप्रोच मायने रखता है प्यारो। सिचुएशन क्या थी, परिस्थिति क्या थी? आए फिर से हम इस आयत को पढ़े, मत्ती पंद्रह और बाईस। उस प्रदेश से एक कनानी स्त्री निकली और चिल्लाकर कहने लगी, हे प्रभु दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा सता रहा है। किसको सता रहा है? बेटी को दुष्ट आत्मा सता रहा है। बच्चों में भी दुष्ट आत्मा आ सकते हैं, हो सकता है ऐसा। मरकुस पढ़े सात और पच्चीस, मरकुस सात और पच्चीस, मरकुस सातवां अध्याय और पच्चीसवां और थोड़ा क्लियर करके लिखा है। आइए हम पढ़े मरकुस सात और पच्चीस। और तुरंत एक स्त्री जिसकी, जिसकी, अरे बोलिए ना, जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी। वचन सिखाता है प्यारो, छोटी बेटी के अंदर अशुद्ध आत्मा थी। हिंदी में नहीं लिखा छोटी, इंग्लिश में भी लिखा है लिटिल डॉटर।
यंगर डॉटर, छोटी बेटी के अंदर अशुद्ध आत्मा थी। प्यारो, आप क्या आपके बच्चों के विषय में जागरूक रहते हो? हमने बहुत कुछ सिखाया, देखिए अब हर संडे हम वो नहीं सिखाते, नहीं सिखा सकते, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ऐसे ही लोग नहीं आते, कई लोग हैं जो सीरियसली प्रभु में आगे बढ़ रहे हैं। तो हर संडे उन, उन्हीं बातों को हम रिपीट नहीं कर सकते। जितना हमें सिखाना था आपको, आपको बच्चों, आपके बच्चों को हमने सिखा दिया, लेकिन फिर से वचन में आए, इसलिए हम देखना चाहते हैं छोटी बच्ची के अंदर दुष्ट आत्मा थी। क्या आप अपने बच्चों के विषय में जागरूक हो? यहां पर लिखा है छोटी बेटी के अंदर थी, मतलब हो सकता है प्यारो अगर आप केयरफुल ना रहे तो आपके बच्चों के अंदर और उनके ऊपर दुष्ट आत्मा नियंत्रण ले सकती है। अगर आप जागरूक माँ-बाप नहीं हो, आपके बच्चों को आपने छूटा छोड़ दिया, ज, जा, जे, जो करना वो कर, जैसे जीना वो जी, वो क्या करता है क्या नहीं करता, क्या देखता है नहीं देखता, किसके साथ उसकी दोस्ती है नहीं है, आप कुछ परवाह नहीं कर रहे हो, आपके बच्चे शैतान का आसान शिकार है। भले ही वो छोटे क्यों ना रहे, उनको शैतान जब नियंत्रण में लेगा आपके आंसू रुकेंगे नहीं प्यारो, पछतावे का पार नहीं होगा। आप माँ बाप, फिर से हम कह रहे हैं, जागरूक रहिए प्यारो। ये कभी भी मत सोच कर चलिए मेरा बेटा, मेरी, मेरा, मेरी बेटी, गुजराती में कहे ये तो बहुत ढाई, ये कभी भी मत सोच कर चले मेरा बेटा मेरी बेटी गलती नहीं कर सकती। संसार इतना खराब है, आसपास का वातावरण इतना खराब है, उनके दोस्त उनका फ्रेंड सर्कल बहुत ही खराब हो सकता है। आपको केयरफुल रहना है, कहीं शैतान आपके बच्चों का नियंत्रण ना ले ले, वो घुस जाए। बाइबल ऐसा कहती है वो चोर है, वो चोरी करने, नाश करने, मार डालने के अलावा और कोई हेतु से नहीं आता, मकसद से नहीं आता। वो एक बार गुस्सा आपके बच्चों का जीवन वो बर्बाद कर कर ही जाएगा। वो गिफ्ट लेकर नहीं आएगा, सब कुछ छीन कर ले जाएगा। जब आपकी आंखें खुलेगी आपके बच्चों का जीवन बर्बाद होगा। यहां ये बहन इसलिए रो रही है क्योंकि उसके बच्ची के अंदर, छोटी बेटी के अंदर दुष्ट आत्मा थी। दुष्ट आत्माओं के लिए कई प्रवेश द्वार है। अगर आपके बच्चों ने खोल कर रखे प्रवेश द्वार, बंद करवाइए। ऐसे कुछ कार्टून्स भी है, ऐसे कुछ सीरियल है, ऐसे कुछ मूवीज है, भले एनिमेटेड मूवी रही, ऐसे कुछ गेम्स है। मेरे पास अभी यहां पर नहीं है, लेकिन मैं आपको प्रेयर में कभी हम ये पॉइंट शेयर करेंगे। अभी कुछ दिनों पहले एक बच्चे ने सुसाइड की, पता है आपको?
वो बच्चे ने, छोटे बच्चे ने सुसाइड क्यों की? क्योंकि गेम में उसको टास्क दिया गया था। टास्क गेम में बच्चों, बच्चे क्या खेल रहे गेम कभी देखा? वो तो गेम खेल, गेम रमे છે। अरे वो गेम खेलने में ये ऐसे कई बच्चे, पहला बच्चा नहीं, पहला केस नहीं है, कई बच्चों ने सुसाइड की गेम में उनको टास्क दिया गया। ऐसा टास्क करना है, दोरी बांधो, वो गुजराती में गांठ के भाई, हिंदी में पता नहीं मुझे क्या है, और उसके ऊपर आपको ऐसे लटकना है, फिर पैर से टेबल को धक्का दे दो, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप उनको टास्क दिए जाते हैं। और वो गेम में जैसा बताया गया वो करता गया और आखिर में मर गया। एकदम छोटा बच्चा, परिवार रो रहा था प्यारो। क्यों? शैतान के लिए एक द्वार खुला रखा था। आपके बच्चों के जीवन में कई द्वार शैतान के लिए खुले हो सकते हैं। आप जिसको लाइटली ले रहे हो वो ही रास्ते से शैतान आएगा। आपको लग रहा है तो गेम, सिर्फ गेम, वो ही सिर्फ जो कर रहे हो ना, वो ही गेम के द्वारा शैतान प्रवेश कर सकता है आपके बच्चों के जीवन में। प्यारो, यहाँ ये छोटी बच्ची के जीवन में दुष्ट आत्मा, दुष्ट आत्मा ने उसको जकड़ कर रखा था। यहाँ एक शब्द फिर से हम वो आयत पढ़े, वहां पर एक शब्द ध्यान देने जैसा है। बाईसवीं आयत हम फिर से पढ़ेंगे, मत्ती पंद्रह और बाईस। यहां पर लिखा है, मैं आपके लिए पढ़ता हूं। हे प्रभु दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बोले बहुत सता रहा है। <laughs> दुष्ट आत्मा सिर पर हाथ घुमाने के लिए तो नहीं आएगा। यहां पर ये बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रहा था। इंग्लिश में लिखा है सफरिंग टेरिबली, बहुत बुरी तरह ये बेटी परेशान है। यीशु तू दया कर। आपके बच्चे को, बच्चों को वो हालत में देखना चाहते हो? देखना चाहते हो आपके बच्चों को वो हालत में? केयरफुल रहिए ऐसे द्वार को जो आपके बच्चों ने शैतान की एंट्री के लिए खोले हैं, बंद करवाए। ये दुष्ट आत्मा आई बेटी के जीवन में, छोटी बेटी के जीवन में, और ये बेटी का जीना हराम कर दिया था। यहां पर लिखा है, ये दाऊद की संतान मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रही है, बहुत परेशान करके रख दिया है। प्रभु तू दया कर। दुष्ट आत्मा शांति से जीने नहीं देगी अगर आप अपने बच्चों के लिए लापरवाह रहे। तेईसवीं आयत हम पढ़े, यीशु का क्या रिस्पॉन्स था?
पर उसने उससे कुछ उत्तर न दिया। तब उसने कुछ उत्तर नहीं दिया। तब उसने चे-, तब उसके चेलों ने आकर उससे विनती की, इसे विदा कर, क्योंकि वह हमारे पीछे चिल्लाती हुई आ रही है। यीशु ने कोई जवाब नहीं दिया। तो क्या यीशु के अंदर वो बैरभाव था? ओ ये तो कनानी है, ये तो बिन यहूदी है। नहीं प्यारो, यीशु इसलिए मौन थे क्योंकि वो स्टेज तैयार कर रहे थे कुछ सिखाने के लिए। हालेलुया। कुछ बाहर लाने के लिए यीशु मौन थे। कुछ अद्भुत आगे होने जा रहा था, इसके लिए यीशु मौन थे। काफी बातें हुई यीशु के मौन रहने के कारण। सबसे पहला, उनके चेलों का हृदय कैसा है वो बाहर आ गया। उनके चेले क्या कहते? प्रभु इसे विदा कर क्योंकि ये हमारे पीछे चिल्लाती हुई आ, प्रभु ये परेशान कर, इसे विदा कर, ये कब से दिमाग खा रही है प्रभु। आसान शब्दों में ऐसा कह सकते हैं, चेलों की असलियत बाहर आ गई यीशु के मौन रहने के कारण। यीशु के चेले संवेदनशील नहीं थे, सेंसिटिव, सेंसिटिव नहीं थे इस बहन के दर्द को लेकर, इसकी पीड़ा को लेकर। उनको वो बहन, उनका चिल्लाना सिर दर्द लग रहा था, वो उनसे छुटकारा पाना चाहते थे। चेलों का ये हृदय था, संवेदनशील नहीं था दूसरों की पीड़ा को लेकर। घूमते थे यीशु के साथ, 24 कलाक रहते थे, 24 घंटे रहते थे यीशु के साथ, लेकिन ये बहन की पीड़ा को वो नहीं समझ पाए, उसके प्रति संवेदनशील नहीं थे। वो उनको सिरदर्द लग रही थी जब वो चिल्ला रही थी। आप भी यीशु के चेले हो ना, हो या नहीं? यीशु का चेला मतलब उसके पीछे चलने वाला। आप दूसरों के दर्द के प्रति कितने संवेदनशील हो? आपको दूसरों की चिल्लाहट सुनाई देती है कानों में? कभी आपने दूसरों का पेन सुना? मेरे बाजू में वो रहती है, उसको ये तकलीफ है, चलो मैं उसे प्रभु के पास ले जाऊं, मैं तो अच्छी हुई, मैंने आशीष पाई, लेकिन ये कब से चिल्ला रही, कब से रो रही, मैं उसे यीशु के पास ले जाऊं। अगर हमारा ये हृदय होता ना, तो ऐसे पांच, पांच छह चर्च होते हैं। हम भी कहीं ना कहीं प्यारो दूसरों की चिल्लाहट, दूसरों के पुकार को अवॉइड करता है। हमें तो बस हमारा पुकार सुने प्रभु यीशु, हमारा चिल्लाना सुने प्रभु यीशु।
क्या दूसरों की चिल्लाहट आपके कान पहुंचती है? आप इतने संवेदनशील हो कि आपके आसपास में से दुखी, तकलीफ, बीमार, दुष्ट आत्मा से पीड़ित चिल्ला रहे लो, रो रहे लोगों को आप प्रभु के पास लेकर आओ। आपको ऐसा मन होता है, मैं तो बची, मैं तो खड्डे से बाहर आई, लेकिन मैं दूसरों को यीशु के पास लेकर जाऊं। क्या हम पत्थर हृदय तो नहीं हो गए ना? ये चेले 24 घंटे यीशु के पास रहते थे, लेकिन ये बहन की पीड़ा नहीं समझ पाए। आप क्या दूसरों की पीड़ा समझ पा रहे हो? आपको यीशु ने आपकी पीड़ा से छुड़ा लिया, बस खत्म। अब आए संडे आराधना करे, खुश होकर चले जाए। अब आपको और कोई दिखाई देता है जो पीड़ा में हो? आपकी नजर ऐसे लोगों को ढूंढ पाती है कि ये बेचारा बहुत दुखी है। आपके पास आसपास ही ऐसे कई लोग हैं प्यारो जो पीड़ा में, दुख में, तकलीफ में, लेकिन हमारा हृदय पत्थर जैसा हो गया है। हम उनकी चिल उनकी चिल्लाहट को नहीं सुन पा रहे प्यारो। अगर चिल्लाना सुनते तो आज उनको यीशु के पास ले लेकर आते, ले लेकर आते। ये चेले पत्थर हृदय हो गए थे। उसको इस स्त्री की चिल्लाहट से कोई मतलब नहीं था। वो उनको सिर दर्द लगता है, इसको प्रभु विदा कर दे, नहीं चाहिए ऐसे लोग आज। मैं मेरा रोना सुन प्रभु, तू दूसरों का रोना मैं नहीं सुनूंगा, बस प्रभु मेरा रोना तू सुने कर। आपके आंसू को यीशु ने पोछा है, आप दूसरों के आंसुओं को पोछने वाले बनिए। आपका चिल्लाना यीशु ने सुना है, दूसरे जो चिल्ला रहे उसको यीशु के पास लाए ताकि उनका चिल्लाना भी यीशु सुने, वो भी छुटकारा पाए, वो भी आशीष पाए। प्यारो, सेल्फ सेंटर न बने रहे, मैं, मेरा रोना धोना, मेरी तकलीफ, मेरी बीमारी, मेरे प्रश्न, मेरा परिवार। अरे उससे बाहर आकर कई लोग चिल्ला रहे, आपके आसपास ही है रहे, उनको तो देखिए। एक प्रभु के दास आए एक संगति में और प्रीच करते हुए इतने दुखी थे, दुखी, उनका दुखी होने का कारण क्या है पता है? वो बोले कि मैं आज बहुत ही दुखी हूं क्योंकि मेरे पड़ोस में ही एक अंकल की आज डेथ हो गई, मर गए। मुझे दुख वो बात का है, मैंने कभी उनसे बात नहीं की, यीशु का प्रेम नहीं दिया, यीशु के विषय में बताया नहीं। वो कई समय से बीमार थे, तकलीफ में थे, मैं कभी उनके पास नहीं गया। प्रभु के दास थे, दुखी थे, वो बोल रहे थे मैं क्या जवाब दूंगा यीशु को।
मेरे बाजू में ही रहते हुए वो अंकल को मैं कभी मिलने नहीं गया, कभी उनका दर्द, उनकी दर्द की चिल्लाहटों को मैंने नहीं सुना। आपके आसपास में कई ऐसे लोग हैं प्यारो जो आज चिल्ला रहे, दुखी है, निराश है। आपके चिल्लाहट को तो यीशु ने सुना, अब आपकी बारी, आप ऐसे लोगों के प्रति संवेदनशील बनो, ऐसे लोगों को यीशु के पास लेकर आओ ताकि उनकी चिल्लाहट भी सुनी जाए और यीशु के नाम में उनके जीवन में बड़े और अद्भुत काम हो पाए। आमीन। हमारे सर्कल से बाहर आए, असंवेदनशील न बने, पत्थर हृदय न बने। ये चेले पत्थर हृदय बन गए थे, उनको ये स्त्री का चिल्लाना सिर दर्द लग रहा था। प्रभु विदा कर, कब तक ये चिल्लाती रहेगी? सुनिए दूसरों के पुकार को, असंवेदनशील मत बनिए। आइए आगे हम पढ़े। तेईसवीं आयत में लिखा है, प्रभु इससे विदा कर क्योंकि वह हमारे पीछे चिल्लाती हुई आ रही है। पहला यीशु का मौन रहने का कारण चेलों के हृदय की असलियत बाहर आ गई। इसके मौन रहने के पीछे मकसद होता है प्यारो। यूं ही प्रभु आपको पीड़ा में देखकर आनंद उठाने के लिए मौन नहीं रहता। उसके मौन रहने के पीछे काफी मकसद थे। वो चेलों का एक चूर हृदय पत्थर जैसा जो था बाहर लाना चाहता था। स्त्री का बड़ा विश्वास वो बाहर लाना लाना चाहता था। यीशु अगर मौन है, जवाब नहीं दे रहे, उपवास करने के बावजूद, प्रार्थना करने के बावजूद, उसके पीछे मकसद है। आपका विश्वास वो जांच रहा है। कहाँ है आपका विश्वास? क्या स्त्री के जैसा बड़ा विश्वास है या अभी भी वो चेलों के जैसा कमजोर और निर्बल ऐसा विश्वास है प्यारो? आइए हम हमारी आंखों को बंद करें और दुआ में जाए प्यारो। स्त्री काफी कुछ बातें हमें सिखाती है प्यारो। आपने जो भी सीखा है वो बातों को लेकर आप प्रभु के चरणों में जाए और दुआ करें, प्रभु से कहे, प्रभु ये स्त्री के जैसा तू मुझे बना। प्रभु काफी कुछ बातें आपके आगे प्यारो प्रभु ने रखी होगी। हम थोड़ी देर में दुआ करेंगे और फिर प्रभु बोझ में आगे बढ़ेंगे। आपने जो भी सीखा है वो बात को लेकर प्रभु के चरणों में जाए, कहे प्रभु से, प्रभु तू अनुग्रह कर। स्त्री का अप्रोच, स्त्री का तरीका यीशु के चरणों में जाने का, आपका तरीका कैसा है? स्त्री चरणों में गिर गई, चिल्लाने लगी, विनम्रता के साथ यीशु के पास गए। आप सोफे में पैर फैलाकर लेट लेट कर प्रभु की आराधना में जुड़ते हो, दुआ करते हो। आपका तरीका कैसा है दुआ में जाने का, प्रभु के चरणों में जाने का, प्रभु के दास दासियों से मिलने का दुआ के वक्त? क्या आप एरोगेंट बनकर, अभिमानी होकर, गुस्सेल होकर प्रभु के पास आते हो, प्रभु के दासों के पास आते हो? हम आशा रखते प्रभु मुझे आशीष दे। छोटी छोटी बातें लेकिन सीखिए, बदलाव लाए। कहिए प्रभु से, प्रभु स्त्री के जैसा मेरा तरीका नहीं है।
प्रभु ये स्त्री तो तेरे चरणों में गिर गई। प्रभु मैं तो तुझे इतना बड़ा परमेश्वर मुझे मिला है, लेकिन सम्मान देने में, विनम्रता के साथ तेरे चरणों में बैठने में निष्फल रहा हूं। इस स्त्री ने पीढ़ियों से चले आते बैर को, समाज के रीति रिवाजों को, सब कुछ बाजू पर रख दिया, क्योंकि उससे आशीष पानी थी, उसकी बेटी को छुटकारा पाते हुए देखना था। ऐसा क्या है जो पीढ़ियों से चलाता है, वो आपने पकड़ कर जकड़ कर रखा है, वही बात आपके आशीषों को रोकेगी प्यारो। पीढ़ियों से चले आने वाली मान्यता, पीढ़ियों से जो आपके हाथों में थमा दिया है, आपके हाथ में वो पकड़ रखना या तो आपकी आशीषों को पाना। ये स्त्री ने पीढ़ियों से चले आते बैर को साइड में रख दिया, मुझे तो मेरी बच्ची को चंगा होता देखना है। पीढ़ियों से जो भी चला आता है मैं सब बाजू पर रखती हूँ। आप पीढ़ियों से चला आता है, ऐसा क्या है जो अभी भी पकड़े हुए हो, अभी भी अपने हाथों में रखे हुए हो? कहिए प्रभु से, जो पीढ़ियों से चला आता है, अगर मेरी आशीषों में बाधा रूप है प्रभु, मैं उसे बाजू पर रखना चाहता हूं। समाज चाहे मुझे कुछ भी कहे प्रभु, मुझे आशीषित होना है प्रभु, और आशीषों के बीच जो भी आएगा प्रभु मैं उसे बाजू पर रखना चाहता हूं। स्त्री ने पीढ़ियों से चलाते चलाते बैर को बाजू पर रख दिया। चेले चिल्लाकर कहने लगे यीशु को, प्रभु यीशु ये स्त्री को विदा कर, कब से चिल्ला रही है, सिर दर्द हो रहा था उनको, असंवेदनशील थे दूसरों की पुकार के प्रति। आप प्रभु के बेटे बेटी होने के नाते दूसरों के दुख और पीड़ा के प्रति प्यारो संवेदनशील हो, वो सुनाई देती है, वो आपके कान में पड़ती है, या सिर्फ आपको अपनी ही पीड़ा दिखाई देती है, अपना ही दर्द दिखाई देता है, सिर्फ अपने ही रोने को आप प्रभु के चरणों में ले जाते हो। आपके आसपास ऐसे कई लोग हैं, रो रहे, चिल्ला रहे, बीमार है, तकलीफ में है। क्या आप पत्थर हृदय बन गए हो प्यारो? आप प्रभु से कहे, प्रभु तुम मुझे ऐसा हृदय दीजिए कि मैं दूसरों की चिल्लाहट को सुन पाऊं, उनके रोने को सुन पाऊं। तूने मेरे आंसू को पोछा है, मैं उनको आपके पास लाऊं, उनकी चिल्लाहट सुनकर, ताकि उनके आंसुओं को पोछे जाए। प्रभु तूने मेरे जीवन में अद्भुत काम किए, उनकी चिल्लाहट को सुनकर मैं उनको आपके चरणों में लाऊं, ताकि उनके जीवन में भी अद्भुत कामों को वो देख पाए। मैं स्वार्थी बनकर न रह जाऊं प्रभु, मैं पत्थर हृदय बनकर न रह जाऊं। प्रभु से अनुग्रह मांगे, कहिए प्रभु तू मुझे बदल। प्रभु मेरे आसपास ऐसे कई लोग हो गए, मैंने आज तक कई मौकों को गवाया है प्रभु। प्रभु तू मुझे क्षमा कर। चेलों के समान असंवेदनशील न बने, पत्थर हृदय न बने। स्त्री के पुकार के प्रति प्रभु यीशु मौन थे, क्योंकि कुछ अद्भुत बातें प्रभु बाहर लाना चाहते थे। मौन रहने पर भी स्त्री का विश्वास बड़ा था।
टूटा नहीं उसका विश्वास। यीशु जब मौन रहते हैं, क्या आपका विश्वास कमजोर मालूम पड़ता है प्यारो? टूट जाता है, दुआ करना बंद कर देते हो, प्रार्थना करना बंद कर देते हो, उपवास करना बंद कर देते हो, कुड़कुड़ाहट शुरू कर देते हो। यीशु मौन इसलिए नहीं है ताकि वो आपको दुखी देखकर खुश हो। यीशु मौन रह-, यीशु मौन इसलिए है प्यारो, जवाब इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि उसके पीछे उसका कुछ मकसद है। वो देखना चाहते हैं आपके अंदर के विश्वास को। आप आपके अंदर का विश्वास कैसा दिखाएंगे यीशु को? कमजोर, निर्बल, टूटा हुआ, बिखरा हुआ, या ये स्त्री के जैसा बड़ा विश्वास? यीशु जब मौन रहे तब भी कहे, यीशु मैं विश्वास करता हूं तू मेरे लिए अद्भुत काम कर सकता है। ये स्त्री का प्रभु ने पूरा टेस्ट किया। आखिर में यहूदी लोग जो नजरिए से बिन यहूदी लोगों को र-, देखते थे, वो बात भी उसके आगे रख दी। ये स्त्री गुस्सा न हो गई, ये स्त्री खड़ी होकर चली न गई। इतना कुछ होने के बावजूद भी वो स्त्री यीशु के चरणों में बैठी रही और वो ही उसकी आशीष का, आशीष का कारण था प्यारो। चाहे कुछ भी हो जाए, कहे यीशु से, प्रभु मैं तेरे चरणों में बैठना जारी रखूंगी, मैं दुआ करना जारी रखूंगी, मैं प्रार्थना करना जारी रखूंगी, मैं उपवास करना जारी रखूंगा। जब तक मुझे आशीष नहीं मिलती मैं उठ, उठकर खड़ा होकर चला नहीं जाऊंगा। मैं विश्वास में पक्का बना रहूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं तेरे मौन रहने के पीछे मकसद है। तू यूं ही मौन नहीं रह रहा, रहा, रहा प्रभु। मैं जानता हूं प्रभु एक समय आने पर तू जवाब देगा। तू जवाब देने के लिए उत्सुक है प्रभु, तू पुकार को सुनने के लिए उत्सुक है। आए अपने स्थानों पर खड़े हो जाए और आखिरी दुआ करें। प्यारे पिता, स्त्री के द्वारा जो भी बात हमने सीखी है, ये अनुग्रह दीजिए कि हम हमारे जीवन में उसे अमल में लाए, भूल न जाए प्रभु जी, यीशु मसीह के नाम में। प्रभु हमारे यहाँ पर जितने भी लोग आपके बेटे बेटी खड़े हैं, जितने भी लोग ऑनलाइन जुड़े हैं, अगर आप उनके जीवन में मौन बने रहे हो अभी तक, अभी तक कोई ऐसी दुआ है जिसका आपने जवाब नहीं दिया, ऐसे उपवास के साथ की गई प्रार्थनाओं का आपने जवाब नहीं दिया, आप अभी भी मौन हो प्रभु, आप भी, आप अभी भी कार्यान्वित नहीं हुए प्रभु, और उनका विश्वास कमजोर हो रहा है प्रभु, वो विश्वास में कमजोर होते जा रहे प्रभु, निराश हो रहे प्रभु, वो आपके चरणों में आना बंद कर दिए परमेश्वर, दुआ करना बंद कर दिए, वचन पढ़ना बंद कर दिए परमेश्वर, वो निराशा में अगर जी रहे प्रभु, आज आपकी आत्माओं को छू ले यीशु मसीह के नाम में। उनके निर्जीव विश्वास को, उनके टूटे हुए विश्वास को पुनर्जीवित किया जाए यीशु मसीह के नाम में। और आज वे जान ले, यीशु मौन इसलिए नहीं है कि यीशु काम करना नहीं चाहते, यीशु मौन इसलिए वो देखना चाहते कि हमारे अंदर क्या है, हमारा विश्वास क्या है, हमारा स्वभाव क्या है। हो सकता है प्रभु ये परीक्षा के समय में हम निष्फल रहे, हमारा विश्वास कमजोर मालूम पड़ा हो, हमें क्षमा करिए। लेकिन आज हम प्रार्थना करते हैं, हम विश्वास रखें, जब तक आप मौन हो तब भी हम आपके चरणों में आना जारी रखें और दुआ करना जारी रखें, उपवास करना जारी रखें, विश्वास करना जारी रखें, ताकि उस स्त्री के, उस स्त्री के जैसे प्रभु हम आशीष पाकर जाए, उस स्त्री के समान हम खाली हाथ ना जाए। हम यीशु मसीह के नाम से प्रभु प्रार्थना करते हैं, यह अनुग्रह हम पर होने दीजिए प्रभु। जब तक जवाब नहीं मिलता हम आपके चरणों में से खड़े हो न जाए, वापिस न चले जाए, विश्वास न त्याग दे। यीशु मसीह के नाम में विश्वास को कमजोर करने वाली दुष्ट आत्माओं को, निराश करने वाली दुष्ट आत्माओं को, प्रभु से दूर ले जाने वाली दुष्ट आत्माओं को, शैतान के कामों को हमारी कलीसियाओं से, हमसे जुड़े सुन रहे सभी लोगों के जीवन से यीशु मसीह नासरी के नाम से मत्ती अठारह अठारह के अनुसार बांधते हैं, तोड़ते हैं, निष्फल करते हैं यीशु मसीह के नाम में। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में वो परमेश्वर हमें मिला है जो जाति ज्ञाति धर्म कुछ भी नहीं देखता, वो सिर्फ विश्वास देखता है। उसने देखा भले स्त्री यहूदी नहीं है, लेकिन उन, उसके अंदर विश्वास है। उसने कुछ नहीं देखा, उसके पुकार को सुनकर उसकी बेटी को छुड़ा लिया। प्रभु आज हम चाहे कोई भी धर्म जाति ज्ञाति से आते हो, आप कुछ भी नहीं देख रहे, सिर्फ एक ही बात देख रहे हो, क्या हमारे अंदर विश्वास है? प्रभु आप जब ये देखो हमारे अंदर विश्वास पाया जाए, ताकि हम हमारे जीवनों में आपके अद्भुत कामों को देखें। यीशु मसीह के नाम से हमारी दुआओं को कबूल करे प्यारे पिता, मिलकर कहे आमीन।